Hello guys, welcome to APEX study. स्वागत है आप सभी का APEX STUDY में। आशा करता हूं आप सभी काफी अच्छे से होंगे तथा cgpsc प्रारंभिक परीक्षा 2020-21 की शानदार तैयारी कर रहे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ के प्राकृतिक विभाजन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। वीडियो स्टार्ट करने के पहले कहना चाहूंगा, यदि आपने APEX STUDY चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन के ऑल बटन को प्रेस करें। साथ ही वीडियो की डिटेल जो है आपको हमारे वेबसाइट www.apexstudy.co.in में मिल जाएगी, वहां जाके वहां के बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ का मैदान किस बेसिन के अंतर्गत आता है? तो छत्तीसगढ़ का जो एकदम इंपॉर्टेंट हिस्सा है छत्तीसगढ़ का मैदान, यह जो है महानदी बेसिन के अंतर्गत आता है। इसके पहले के वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था छत्तीसगढ़ के बारे में, जब बताया था तो उसमें मैंने बताया था कि छत्तीसगढ़ राज्य जो है वो प्रमुख रूप से चार हिस्सों में बांटा गया है। एक है आपका पूर्वी बघेलखंड का पठार क्षेत्र है ना, दूसरा जशपुर सामरी पाट वाला क्षेत्र है, तीसरा दंडकारण्य वाला क्षेत्र है और चौथा जो है छत्तीसगढ़ का मैदान है। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ का जो मैदान है वो महानदी बेसिन के अंतर्गत आता है। इसी प्रकार से पूर्वी बघेलखंड वाला क्षेत्र जो है वो सरगुजा बेसिन के अंतर्गत आता है, जशपुर सामरी पाट वाला जो क्षेत्र है वो कन्हार बेसिन के अंतर्गत आता है और दंडकारण्य जो क्षेत्र है वो इंद्रावती बेसिन के अंतर्गत शामिल है। ये सभी बातें आपको ध्यान में रखनी है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ का मैदान किस भूगर्भिक क्षेत्र का हिस्सा है? तो कौन से भूगर्भिक क्षेत्र का हिस्सा है? कड़प्पा शैल समूह का। यहाँ पे जो कड़प्पा शैल समूह है, अगर आप मैप देखोगे तो छत्तीसगढ़ मैदान में प्रमुख रूप से कड़प्पा शैल समूह के ऊपर छत्तीसगढ़ का छत्तीसगढ़ का मैदान जो है विस्तारित है। और इस समूह में, कड़प्पा शैल समूह में क्या प्राप्त होता है? प्रमुख रूप से चूना पत्थर प्राप्त होता है। चूना पत्थर और डोलोमाइट जो है वो यहाँ पे प्रमुख रूप से प्राप्त होता है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, गोंडवाना क्रम की चट्टानें छत्तीसगढ़ के किस भूगर्भिक क्षेत्र का हिस्सा है? तो कौन से भूगर्भिक क्षेत्र का हिस्सा है? पूर्वी बघेलखंड का। ठीक है, पूर्वी बघेलखंड वाला जो एरिया है ना वो गोंडवाना क्रम की चट्टानों में वहां पे विस्तारित है। और गोंडवाना क्रम की चट्टानों के अंतर्गत क्या पाया जाता है? कोयला पाया जाता है। ये आप हमसे याद कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त और बता देता हूं, जैसे छत्तीसगढ़ का मैदान है, अभी मैंने बताया छत्तीसगढ़ का मैदान कौन से क्षेत्र पे फैला हुआ है? कड़प्पा के। और कड़प्पा में क्या पाया जाता है? चूना पत्थर या डोलोमाइट। इसी प्रकार से गोडवा गोंडवाना क्रम जो है इसमें क्या पाया जाता है? कोयला। इस पे कौन सा क्षेत्र है? पूर्वी बघेलखंड का। इसी तरह से जशपुर सामरी पाट जो है वो किस भूगर्भिक संरचना के ऊपर में है? दक्कन ट्रैप। दक्कन ट्रैप में है। और दक्कन ट्रैप में क्या पाया जाता है? प्रमुख रूप से बॉक्साइट पाया जाता है, काफी महत्वपूर्ण है। इसके अतिरिक्त जो है दंडकारण्य जो क्षेत्र है वो धारवाड़ क्रम के भूगर्भिक क्षेत्र के ऊपर में फैला हुआ है। और धारवाड़ क्रम के क्षेत्र में जो है लोहा पाया जाता है, हीरा पाया जाता है, टिन पाया जाता है, ये सारी चीजें खनिज पाई जाती हैं। ठीक है, चलिए अगली बात करते हैं, लेटेराइट मिट्टी का फैलाव अधिकांशतः छत्तीसगढ़ के किस क्षेत्र में पाया जाता है? तो कहाँ पाया जाता है लेटेराइट मिट्टी का फैलाव? जशपुर सामरी पाटोला जो क्षेत्र है ना, वहां पे पाया जाता है प्रमुख रूप से। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के किस क्षेत्र में बहुताया आर्द्र अथवा उष्ण शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं? दोनों प्रकार के आर्द्र और उष्ण उष्ण शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं। तो कौन से क्षेत्र में पाए जाते हैं? दंडकारण्य क्षेत्र में पाए जाते हैं। यहाँ पे प्रमुख रूप से साल वृक्ष, साल वन यहाँ पे ज्यादा है, यहाँ पे साल वृक्ष पाए जाते हैं, ठीक है ना। आप जानते हैं बस्तर को साल वनों का द्वीप भी कहते हैं बस्तर को। तो यहाँ पे उष्ण और शुष्क पर्णपाती, पर्णपाती का मतलब क्या होता है? ऐसे पेड़ जो अपनी पत्तियां बसंत के समय में गिरा देती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, दंडकारण्य क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी क्या है? तो दंडकारण्य क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी क्या है? नंदीराज चोटी है, जो कि बैलाडीला पहाड़ी पे स्थित है। 1210 मीटर यहाँ पे ये ऊंची है नंदी राज, ध्यान रहेगा। देखो नंदी और बैला, बैल नंदी नाम सेम है, याद रखना रखना है आपको। कौन सी पहाड़ी पे है नंदीराज चोटी? तो बैलाडीला पहाड़ी पे पड़ता है, 1210 मीटर ऊंचा, सर्वोत्तम उच्च किस्म का यहाँ पे लोहा लौह अयस्क प्राप्त होता है, जो कि जापान वगैरह को विशाखापट्टनम पतन की तरफ से जो है भेजा जाता है, ठीक है। जो विशाखापट्टनम बंदरगाह भी बोलते हैं, बंदरगाह जो है उस क्षेत्र से जो है इसको भेजा जाता है जापान। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ की चोटियों को क्रम से जमाओ। अब हम चोटियों की बात करते हैं, उसकी ऊंचाई से मीटर के हिसाब से कितनी ऊंची है, सबसे ऊंची चोटी से नीचे चोटी में हम इसको क्रम से जमाएंगे। तो प्रमुख जो चोटियां हैं जैसे कि गौरालाटा चोटी है, बैलाडीला है, बैलाडीला ही बोल दे रहा हूँ, नंदीराज चोटी है जबकि, लेकिन बैलाडीला भी बोल सकते हो, नंदीराज भी बोल सकते हो, बदरगढ़ है और आपका देवगढ़ है। तो सबसे पहले नंबर पे आएगा आपका गौरालाटा, जो कि 1225 मीटर ऊंची है, छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी है गौरालाटा चोटी। ये गौरालाटा चोटी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, 1225 मीटर याद रखना है आपको इसका, या फिर 1225 मीटर ऊंचा। दूसरा आपका बैलाडीला या नंदीराज चोटी जो है ये आपका 1210 मीटर ऊंचा है। इससे नीचे बात करेंगे तो बदरगढ़ है जो कि 1176 मीटर ऊंचा है, मैकल पर्वत श्रेणी में पड़ता है ये। इसके बाद बात करते हैं आपका देवगढ़ की चोटी जो कि 1033 मीटर ऊंची है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा क्षेत्र कौन सा है? तो छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे ऊंचा हिस्सा क्षेत्रफल में सबसे ऊंचा हिस्सा कौन सा है? जशपुर सामरी पाट प्रदेश जो है ये यहाँ पे सबसे ऊंचा हिस्सा है राज्य में।
ठीक है ना, चार क्षेत्र मैंने आपको बताए थे, तो उस चार क्षेत्र में पूर्वी बघेलखंड में, जशपुर में, आपके छत्तीसगढ़ के मैदान में और दंडकारण्य में, इन चारों में सबसे ऊंचा जो है जशपुर सामरी पाट प्रदेश है। और जशपुर सामरी पाट प्रदेश में अगर पाट की बात करेंगे तो यहाँ पे सबसे ऊंचा हिस्सा जो है मैन पाट है, काफी प्रसिद्ध क्षेत्र है मैन पाट। अगला प्रश्न है, दंडकारण्य क्षेत्र का ढाल किस ओर है? तो किस दिशा में इसका ढाल है? दक्षिण से पश्चिम में है। ध्यान रखिएगा, दक्षिण दिशा से पश्चिम दिशा में है, इसीलिए इंद्रावती नदी जो है ना वो बहती है आपके इसी दिशा में, पश्चिम दिशा में, ठीक है ना। दंडकारण्य क्षेत्र में देखेंगे ना तो इंद्रावती नदी जो है वो आपका उड़ीसा से निकलते हुए उसके दक्षिण क्षेत्र तरफ में बहती है और गोदावरी में जाके मिल जाती है। अगला प्रश्न है, जशपुर सामरी पाट किस तरह की आकृति के अंतर्गत आता है? तो जशपुर सामरी पाट जो है वो सीढ़ी नुमा आकृति के अंतर्गत आता है, यानी कि सीढ़ी नुमा दिखता है जशपुर सामरी पाट। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, जशपुर सामरी पाट, जशपुर सामरी पाट के पाटों को उत्तर से दक्षिण क्रम में जमाओ। ये प्रश्न भी काफी महत्वपूर्ण है कि जशपुर सामरी पाट में जितने पार्ट हैं आप उसको उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा की ओर आते हुए क्रम में जमाइए। इसका आंसर बताने के पहले मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि आपने हमारे वेबसाइट www.apexstudy.co.in को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके वहां के बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। सबसे नीचे कोई भी पोस्ट खोलेंगे सबसे नीचे आपको बेल आइकन दिखेगा रेड कलर का, उसको टच करेंगे आप सब्सक्राइब कर लेंगे आसानी से। इसके बाद जो भी उसमें नोट्स डलेंगे वो आपको आसानी से प्राप्त हो जाएंगे। तो देखिए बात करते हैं उत्तर की। उत्तर से दक्षिण दिशा में कौन कौन से पार्ट हैं? सबसे ऊपर में आता है जामीर पाट, उसके नीचे आएगा सामरी पाट, उसके नीचे आता है तीसरे नंबर पे जारंग पाट, चौथे क्रम पे आता है पांड्रा पाट और पांचवें क्रम पे आता है मैन पाट और छठवें क्रम पे आता है जशपुर पाट। तो आप इसको ध्यान में रखिएगा। ये सभी को जो मैं आप क्वेश्चन आपको दे रहा हूं ना, ये सबको मैंने डिटेल में समझा रखा है पुरानी कुछ वीडियोस में। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके नीचे ढूंढोगे ना, छत्तीसगढ़ ज्योग्राफी ऑफ छत्तीसगढ़ लिखा होगा या छत्तीसगढ़ भूगोल लिखा होगा, पुरानी वीडियोस मिल जाएंगे। उसमें आप डिटेल में अगर देखना चाहते हैं, मैप से समझना चाहते हैं तो सब उसमें बना बना पड़ा हुआ है वीडियो। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे आप चर्चा करते हैं। सीता लेखनी पहाड़ी किस पहाड़ी श्रृंखला का हिस्सा है? तो ये थोड़ा सा नया प्रश्न है। सीता लेखनी पहाड़ी किस पहाड़ी श्रृंखला का हिस्सा है? तो किस पहाड़ी श्रृंखला का हिस्सा है? चांग भखार देवगढ़ की पहाड़ी। याद रखना है आपको, चांग भखार देवगढ़ की पहाड़ी का यह हिस्सा है।
अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के मैदान की आकृति किसके समतुल्य है? छत्तीसगढ़ का मैदान की बात कर रहा हूं मैं, छत्तीसगढ़ की बात नहीं कर रहा हूं। छत्तीसगढ़ का मैदान जो है इसकी आकृति कैसे दिखती है? तो चापाकार दिखती है या फिर पंखाकार भी कह सकते हैं। ठीक है, चापाकार आएगा तो भी आपको लगा देना है, यदि पंखाकार आएगा तो भी लगा देना है। आप ऐसे मैदान को ड्रॉ करके देखोगे ना तो ऐसा लगेगा किसी ना पक्षी का पंख है। और यदि एक आकृति की बात और करते हैं, अगर राज्य की आकृति की बात करता है कि छत्तीसगढ़ का जो छत्तीसगढ़ राज्य जो है वो किसकी आकृति के समतुल्य है, तो वो सी हॉर्स की तरह है। ठीक ना, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के मैदान को कौन सी नदी दो भागों में विभक्त करती है? तो छत्तीसगढ़ के मैदान को यदि बात करोगे सीधा सीधा, कौन सी नदी जो है दो भागों में विभक्त कर देती है, तो वो है आपके शिवनाथ नदी, राजनांदगांव से इसका उद्गम होता है। अगला प्रश्न है, महानदी बेसिन के अंतर्गत कौन कौन से क्षेत्र आते हैं? तो महानदी बेसिन जो है इसके अंतर्गत कौन कौन से क्षेत्र आते हैं? तो इसके अंतर्गत अगर बात करेंगे ना तो आपका शिवनाथ महानदी दोआब का क्षेत्र आता है, शिवनाथ पार का मैदान आता है, हसदो मांड बेसिन आता है, महानदी पार सकरा का मैदान आता है और बिलासपुर का मैदान आता है। इस प्रकार से जो है इस बेसिन में पांच क्षेत्र आते हैं। अब मैं एक छोटा सा ट्रिक बताता हूं आपको, जिससे आप जल्दी याद कर लोगे। जैसे कि एक ट्रिक है, शिव हम बिलासपुर बेसिन पार करेंगे। सिंपल है, शिव हम बिलासपुर बेसिन पार करेंगे। तो जो शिव है, शिव से आपका दो चीज याद रख लो, शिवनाथ महानदी दोआब और शिवनाथ पार का मैदान, ये दो याद हो गए, शिवनाथ महानदी दोआब और शिवनाथ पार का मैदान। अब मैंने ट्रिक क्या बताया है, शिव हम, तो हम के ह और म से भी है, तो ह से क्या होगा हसदो मांड बेसिन, और म से क्या होगा महानदी पार सकरा का मैदान। ट्रिक था शिव हम बिलासपुर बेसिन पार करेंगे, तो शिव से हो गया दोनों शिवनाथ ना वाला, हम से ह से हसदो मांड हो गया, म से महानदी पार सकरा मैदान हो गया। बिलासपुर, तो बिलासपुर का क्या होगा, बिलासपुर का मैदान। तो इस तरह से शिव हम बिलासपुर, ये जो तीन शब्द है इसी में जो है पूरा खत्म हो जाता है। शिवनाथ महानदी बेसिन दोआब और शिवनाथ पार का मैदान शिव में हो गया, हम के ह और माँ में हसदो मांड बेसिन और माँ में महानदी पार सकरा का मैदान हो गया, बिलासपुर में बिलासपुर का मैदान हो गया। बाकी बेसिन पार करेंगे तो ये जो मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ, महानदी बेसिन के बारे में बात कर रहा हूँ, तो बेसिन का ये समझ जाओ कि बेसिन के बारे में बात हो रहा है, तो ट्रिक में ये बेसिन से आपको पता रहेगा कि बेसिन का ट्रिक है। और पार करेंगे इसको आप कट कुट कट कुट कर देना, ये आपका उपयोगी नहीं है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न बात करते हैं, बिलासपुर मैदान के उत्तर पूर्व में क्या स्थित है? बिलासपुर मैदान जो है उसके उत्तर पूर्व में क्या स्थित है? तो क्या स्थित है? छुरी उदयपुर की पहाड़ियां।
देखिए बिलासपुर का जो मैदान है इसके पूर्व में जो है ईस्ट की बात करेंगे तो हसदो मांड का मैदान है, ठीक है। पश्चिम दिशा की बात करेंगे, वेस्ट की बात करेंगे तो यहाँ पे क्या है, अरपा लीलागर का मैदान है। इसी तरह बिलासपुर के जो है ना उत्तर पूर्व में बात करेंगे, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में बात करेंगे तो छुरी उदयपुर की पहाड़ियां हैं। और यदि हम नॉर्थ वेस्ट की बात करेंगे तो पेंड्रा लोरमी का पठार, यानी कि उत्तर पश्चिम दिशा में पूछ देगा ना तो पेंड्रा लोरमी का पठार पड़ता है, ठीक है। फिर से बताता हूं, बिलासपुर का जो मैदान है इसके चारों ओर चार प्रकार के बातें हैं। पूर्व दिशा में हसदोमान का मैदान है, पश्चिम दिशा में अरपा लीलागर का मैदान है, दो मैदान हो गए। इसके बाद बिलासपुर के बिलासपुर आ, मैदान के उत्तर पूर्व में क्या क्या है, उत्तर पूर्व में आपकी छुरी उदयपुर की पहाड़ियां हैं और आपके उत्तर पश्चिम की बात करेंगे तो पेंड्रा लोरमी का पठार है, ठीक है। आजू बाजू पूर्व पश्चिम में मैदान है और ऊपर में पहाड़ी और पठार है। अगला बात करते हैं, हसदेव रामपुर कोयला क्षेत्र किस सीमांत उच्च भूमि में शामिल है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो किस में शामिल है? उत्तरी उच्च भूमि में ये शामिल है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ की कौन सी पहाड़ी महानदी एवं इंद्रावती नदी के मध्य रेखा सीमा रेखा निर्धारित करती है? तो ऐसी कौन सी नदी है भाई, माफ कीजिएगा, ऐसी कौन सी पहाड़ी है जो महानदी एवं इंद्रावती नदी दोनों के मध्य जो एक रेखा का निर्धारण कर देती है? तो कौन सा है? केशकाल घाटी। करीब बारह मोड़ है यहाँ पे केशकाल घाटी। चलिए अगला प्रश्न है, मैकल पर्वत श्रेणी की आकृति किस तरह की है? तो मैकल पर्वत श्रेणी की आकृति जो है किस तरह से है? अर्धचंद्राकार शेप में ये है। अंतिम प्रश्न है दोस्तों, छत्तीसगढ़ का कौन सा जिला प्रमुखतः वृष्टि छाया क्षेत्र यानी कि रेन शेडो में आता है? तो कौन सा आता है? कबीर धाम जिला जो है ये रेन शेडो एरिया में आता है मैकल पर्वत श्रेणी के कारण प्रमुख रूप से, ठीक है। तो ये था दोस्तों आपका छत्तीसगढ़ के प्राकृतिक विभाजन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का कलेक्शन, जो कि आपके परीक्षा पॉइंट के हिसाब से जो है पॉइंट परीक्षा पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से जो है इसको बनाया गया है। आशा है दोस्तों आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, हमारे वेबसाइट को भी जो है जाके सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए thank you and all the best.